हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त ताज और आप देख रहे हैं TechDxb। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग DB में megger test, जिसको हम लोग insulation test भी कहते हैं, वो किस तरह से करते हैं। फुल डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा megger मीटर यानी इंसुलेशन जो टेस्टर होता है उसकी मदद से। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की जॉब इंटरव्यू से रिलेटेड इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। हम लोग जो DB में जो insulation test करते हैं वो हमारा DB में जो अर्थ वायर हमारा आता है और DB में जो फेज वायर आता है, इन दोनों के बीच में किया जाता है। DB में जो फेज वायर, अर्थ वायर और जो न्यूट्रल वायर आता है, उन तीनों के बीच में, न्यूट्रल वायर और अर्थ के बीच में भी हम लोग इसको करते हैं। megger जो है हम लोग cable के लिए भी करते हैं और DB के लिए भी करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पार्टिकुलरली जो DB के लिए जो किया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो DB के लिए जो हम लोग करते हैं वो बस फेज और अर्थ के बीच में करते हैं और न्यूट्रल और अर्थ के बीच में करते हैं। और जब कभी भी हम लोग megger करते हैं तो सारे स्विच और सॉकेट जो है ऑन होने चाहिए। मतलब कोई भी स्विच, जो सॉकेट का स्विच होता है उसको भी ऑन रखना है, जो लाइट का स्विच होता है उसको भी ऑन रखना है, और जो वाटर हीटर और जो भी डिवाइसेज हैं सारे स्विचेस को हम लोगों को ऑन रखना है। और उसके बाद हम लोग megger जो है, ये जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरे पास एक megger है। इस megger के थ्रू हम लोग 500 वोल्ट पर या फिर या फिर 250 वोल्ट पर अर्थ ये रेसिस्टेंस हम लोग चेक कर सकते हैं। ये रेसिस्टेंस की वैल्यू हमें जो है मेगा ओम में आनी चाहिए। अगर हम फेस टू अर्थ का रेसिस्टेंस चेक कर रहे हैं उसकी वैल्यू भी हमारे मेगा ओम में आनी चाहिए, और न्यूट्रल टू अर्थ का रेसिस्टेंस अगर चेक कर रहे हैं उसका भी वैल्यू हमारा मेगा ओम में आना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको इसको डिटेल में दिखाता हूं कि megger मीटर कैसा होता है। ये आप देख रहे हो, ये megger मीटर हमारा एक Digital टाइप का megger मीटर है। तो इसको मैं आपको डिटेल में दिखाता हूं। और ये प्रोब है इसका, ये ब्लैक कलर का प्रोब है जो कि अर्थ के, अर्थ के इसमें लगेगा, और जो कि एक रेड कलर का प्रोब है ये हमारा फेस के लिए लगेगा। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो ये दो जैक है यहाँ पर ऊपर में। तो यहाँ पर जो फेज वाला जैक है उसमें हम लोग इसको रेड को लगा देंगे, और यहाँ पर एक अर्थ का लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पे लाइन लिखा हुआ है, और तो यहाँ पर हमारा रेड हो गया और यहाँ पर आपको अर्थ लिखा हुआ है, तो इसमें हमारा ये ब्लैक लग जाएगा। ठीक है, ये दो प्रोब हम लोगों ने लगा दिया है।
और यहाँ पर अब ये जो है इसको हम लोग अर्थ, अर्थ का जो वायर येलो ग्रीन का रहता है उसमें कनेक्ट करेंगे और ये दूसरे को जो है हमारा फेज में कनेक्ट करेंगे। तो जब फेज और इसको हमारा अर्थ में कनेक्ट करेंगे और उसके बाद ये जो है यहाँ पर सेट करने का, लेट से इसको हम लोग 250 पर हम लोगों ने सिलेक्ट कर दिया, टू, 250 वोल्ट पर, ठीक है। तो 250 वोल्ट पर जब हम लोग सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद ये मेजर वाला बटन अगर प्रेस करते हैं तो हमारा इसमें से ये वोल्ट निकलेगा, 250 वोल्ट निकलेगा और ये जो दोनों हमारा एक अर्थ पे रहेगा एक फेस पे रहेगा। तो उससे हम लोग ये कनेक्ट करके देखेंगे कि यहाँ पे रेसिस्टेंस की वैल्यू कितना आ रही है। वो जितना भी रेसिस्टेंस की वैल्यू यहाँ पर आएगी वो हम लोग इसमें नोट कर लेंगे। अब हम लोग इस मीटर को थोड़े नज़दीक से देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो है ये हमारा एक megger मीटर है जिसको हम लोग insulation tester भी कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो insulation tester लिखा हुआ है, यहाँ पर मेजर बटन है और ये है हमारा प्रोब जो कि मैंने कनेक्ट कर दिया है इस लाइन और अर्थ में, ठीक है। लाइन में हमेशा रेड वाला कनेक्ट होगा और अर्थ में हमेशा जो है ये ब्लैक वाला कनेक्ट होगा। उसके बाद ये जो है हमारा यहाँ पर अगर हम ऐसे करते हैं तो ये ऑफ हो जाता है और ये वोल्ट है। उसके बाद यहाँ 50 वोल्ट, 125 वोल्ट, 250 वोल्ट, 500 वोल्ट, 1000 वोल्ट तक यहाँ पर आपको यहाँ दिख रहा है। ये जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर अभी हम लोगों ने 250 पे किया और यहाँ पर एक बटन है आपको कंपोजिशन का बटन। तो इस कंपोजिशन के बटन को हम लोग जितना मेगा ओम पर रखेंगे उस मेगा ओम से ऊपर जितना रेसिस्टेंस आएगा तो उस केस में हमारा पास दिखाएगा ये megger, और अगर उससे कम आएगा हमारा रेसिस्टेंस तो ये हमारा फेल दिखाएगा। तो ये कॉम्प देखो, आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ 1 मेगा ओम। अभी देखो अभी 1 मेगा ओम पे हम लोगों ने सिलेक्ट किया हुआ रेफरेंस पॉइंट मतलब हमारा 1 मेगा ओम है। अगर हम लोग इसको चाहें तो इसको ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, इसको हम लोग 2 ओम 3 ओम, जैसे 1 मेगा ओम पे अभी लिखा हुआ है इसको 2 कर सकते हैं, 3 कर सकते हैं, 4 कर सकते हैं, 5 कर सकते हैं, 10 कर सकते हैं, उसके बाद 20, 30, 40, 50, 50 मेगा ओम तक हमारा आता है, या फिर ऑफ भी रख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर उसके बाद देखो यहाँ point one, point two, point three, point four, point five हम लोग 1 मेगा ओम रखेंगे कि 1 मेगा ओम से ऊपर अगर रेसिस्टेंस आए हमारा तो हमारा पास दिखाए और उससे कम आए तो हमारा फेल दिखाए। जनरली जो है अगर DB के अंदर जहाँ हमारा जो लाइट का सर्किट, सर्किट होता है, पावर का सर्किट होता है, वहाँ पर अगर हमारा 2 मेगा ओम से ऊपर अगर आ रहा है रेसिस्टेंस, इसका मतलब हमारा जो है कोई लीकेज नहीं है। अगर 2 मेगा ओम से कम आ रहा है, 1.5 आ रहा है, 2 आ रहा है, तो इसका मतलब सर्किट में कुछ ना कुछ लीकेज है। और cable के केस में हमारा जो लो वोल्टेज केस का, लो वोल्टेज का cable होता है, उस केस में हमारा कम से कम 80 मेगा ओम का रेसिस्टेंस आना चाहिए। और DB के केस में अगर 30, 40, 50, 60, 80 आ रहा है तो बहुत अच्छा है, 80 से ऊपर प्रेफरेबल है। बट अगर 2 मेगा ओम से कम आ रहा है मतलब DB में लीकेज है, कहीं ना कहीं शॉर्ट सर्किट है।
अर्थ और फेज के बीच में, और या फिर न्यूट्रल और अर्थ के बीच में। एक चीज़, जब कभी भी हम लोग DB का megger test करेंगे तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि फेज और न्यूट्रल के बीच में हम लोग megger नहीं चेक करेंगे, क्योंकि फेज और न्यूट्रल के बीच में हम लोग insulation test DB के अंदर नहीं करते हैं। DB के अंदर क्योंकि हमारा लाइट भी कनेक्ट होता है और भी बहुत सारे डिवाइसेस कनेक्ट होते हैं, और यहाँ पर हम लोग 500 वोल्ट या फिर 250 वोल्ट अगर देंगे तो हमारा जो है लाइट में कनेक्ट होगा, तो उस केस में हमारा शॉर्ट ही बताएगा। तो इस केस लिए इसलिए हम लोग DB में हमेशा फेस टू अर्थ और न्यूट्रल टू अर्थ करते हैं DB के अंदर जो हम लोग insulation test करते हैं। तो मैं अब प्रैक्टिकली आपको DB का टेस्ट दिखाऊंगा और कि कितना कितना ओम हमारा रेसिस्टेंस आ रहा है हर एक DB में। अभी ये हम लोग एक थ्री फेज DB का megger कर रहे हैं। ये रेड फेज जो है हमारा अर्थ के साथ, तो ये देखो 21 मेगा ओम का रेसिस्टेंस आ रहा है। उसके बाद हमारा येलो फेज का रीडिंग आप देख सकते हो, मेजर का हम लोगों ने बटन को फुल ओपन कर दिया है, तो ये हमारा आप देख सकते हो ब्लू कलर का भी जो हम लोगों का मेगा रेसिस्टेंस 500 मेगा ओम से ऊपर आ रहा है। ये उसके बाद ब्लैक जो कि न्यूट्रल है उसको अर्थ के साथ हम लोग मेजर करते हैं, तो ये देखो 11-12 मेगा ओम आ रहा है। यहाँ पर मेन ब्रेकर हम लोगों ने नीचे कर दिया है, ये आप देख सकते हो। ये एक दूसरा DB है, इसमें हमारा ये रेड हमारा हम लोगों ने मेजर कर रहे हैं अर्थ के साथ। अर्थ लिंक के ऊपर हम लोगों ने वो ब्लैक कलर का प्रोब लगा दिया है और यहाँ पर रेड फेज को हम लोग चेक कर रहे हैं। और यहाँ पर जो मेन ब्रेकर आप देख सकते हो उसमें चेक कर रहे हैं, मेन ब्रेकर का मेन ब्रेकर डाउन कर दिया है और उसके ऊपर से चेक कर रहे हैं, तो जिससे हमारा पूरा का पूरा सर्किट एक बार में चेक हो जा रहा है। और अगर कोई फॉल्ट आएगा तो फिर हम लोग वो सेपरेट सेक्शन में जाएंगे और सेपरेट सर्किट में फिर जाकर चेक करेंगे, लेकिन अभी कोई भी फॉल्ट नहीं है। देखो न्यूट्रल और हमारा अर्थ जो है कितने आसानी के साथ चेक कर लिया हम लोगों ने, 17.4 मेगा ओम के करीब आ रहा है, 17.5। उसके बाद ये हमारा एक सिंगल फेज का DB है जिसमें ब्लू फेज और न्यूट्रल है ब्लैक। ये देखो हमारा फेज और अर्थ के बीच में हमारा ये रेसिस्टेंस का मेजरमेंट आपको मिल रहा है। उसके बाद हमारा न्यूट्रल और हमारा अर्थ के बीच में जो रेसिस्टेंस है ये आप देख सकते हो, ये हमारा रीडिंग आ रहा है। उसके बाद एक तीसरा DB हम लोग देखते हैं, इस DB में भी वही है, मेन ब्रेकर हम लोगों ने डाउन किया, उसके ऊपर से सारा सर्किट एक बार में चेक कर लिया, सारा का सारा ब्रेकर ऑन करके। ये देखो हमारा 109 110 मेगा ओम के करीब आ रहा है, ये देखो बढ़ता ही जा रहा है, जहां पर लास्ट रुकेगा वहां पर का रीडिंग हम लोग नोट करेंगे। उसके बाद हमारा जो न्यूट्रल और अर्थ का है, अर्थ के हम लोग जो आप देख रहे हो लिंक, उसके ऊपर हम लोगों ने प्रोब लगाया हुआ है अर्थ का, और यहाँ पर अर्थ और न्यूट्रल के बीच का अर्थ रेजिस्टेंस आप चेक कर रहे हो। ये सारा ब्रेकर एक बार में ऑन करके हम लोगों ने चेक किया है। अगर फॉल्ट आएगा तो उस केस में फिर सिंगल सिंगल हम लोग ELCB चेक करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो मेन ब्रेकर डाउन है, मतलब cable का मेजरमेंट नहीं चेक नहीं कर रहे हैं हम लोग, ऊपर जो सर्किट हमारा है उन सारे सर्किट का चेक कर रहे हैं। तो हमारा रेड फेज में ये देखो, उसके बाद येलो फेज में है हमारा येलो फेज टू अर्थ हमारा रीडिंग 11.2 अभी दिख रहा है। उसके बाद हमारा ब्लू फेज का रीडिंग देखते हैं अर्थ के साथ, ये देखो हमारा 11.5 आ रहा है। उसके बाद हम लोग ये ब्लैक मतलब न्यूट्रल का अर्थ के साथ चेक करते हैं तो ये है हमारा 11 पॉइंट कुछ आ रहा है, 8 आ रहा है। ये हमारा टू फेज का मतलब सिंगल फेज का DB, येलो कलर और ब्लैक कलर, न्यूट्रल ब्लैक है। ये देखो हमारा अर्थ में लगा हुआ है एक प्रोब, दूसरा प्रोब येलो में लगाया, ये देखो हमारा 10.8 आ रहा है। उसके बाद न्यूट्रल में लगाया, ये देखो हमारा 10 पॉइंट, ये भी हमारा 7 आ रहा है, ये आप देख सकते हो। उसके बाद हम लोग ये लास्ट DB चेक करते हैं, इसमें देखते हैं हम लोगों का जो है ब्लू फेज है, सिंगल फेज DB है हमारा। देखो ये रेजिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा है, इसमें 283 मेगा ओम, 297 बढ़ता ही जा रहा है, जहां पर रुकेगा वहां पर का रीडिंग हम लोग नोट कर लेंगे। उसके बाद ये फेज तो हो गया, उसके बाद हम लोग न्यूट्रल का चेक करेंगे और इस तरह से हम लोग megger चेक करते हैं। अगर किसी DB में फॉल्ट होगा तो उसमें हम लोग सेपरेट सेपरेट फिर सेक्शन को देखेंगे, किस सेक्शन में फॉल्ट है, उसके बाद किस ब्रेकर में फॉल्ट है, और फिर वहां से वो सर्किट को रेक्टिफाई करेंगे। I hope कि आपको वीडियो पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।